Hello guys, welcome back to my channel. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं भिंडी मसाला बना रही हूँ। इसके लिए भिंडी लेंगे। इसको मैंने धो लिया था और कपड़े से अच्छे से पोंछ लिया था। अब इसके हेड एंड टेल हटा देंगे और इसको ऐसे लंबे लंबे पीस में काट लेंगे। देखिए सारी भिंडी अच्छे से कट गई है। अब मसाले के लिए प्याज, टमाटर, मिर्ची, अदरक, लहसुन लगेगा। प्याज, अदरक और लहसुन को एक साथ ग्राइंड कर लेंगे। अगर आप चाहते हैं तो लहसुन और अदरक का पेस्ट बाद में भी डाल सकते हैं अलग से। अब टमाटर को ग्राइंड कर लेंगे। अब दही लेंगे, दही में धनिया पाउडर मिला देंगे और मिर्ची। मसाले मिलाने से ना दही सब्जी में फटता नहीं है। कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में तेल डालेंगे और तेल थोड़ा गर्म हो जाए, अच्छे से गर्म हो जाए, फिर इसमें सबसे पहले भिंडी को अच्छे से सेक लेंगे। नमक डाल देंगे भिंडी में। भिंडी को अच्छे से सेक लेना है, फिर उसके बाद निकाल लेंगे बाहर भिंडी को। अब कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे। अब इसमें अजवाइन डाली है, जीरा डाला है और राई डाली है। इसमें 2 खड़ी मिर्च डाल देंगे। अब प्याज का पेस्ट डाल देंगे और इसको अच्छे से सेक लेंगे। कुछ मसाले ऐड करेंगे, नमक, धनिया पाउडर, हल्दी, मिर्ची और गरम मसाला। इसको मिक्स कर लेंगे। कढ़ाई में मसाला चिपके नहीं, इसलिए थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसमें। इसको अच्छे से सेक लेंगे मसाले को। अब इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं डालना। अब इसमें टमाटर प्यूरी डाल देंगे। मसाले को अच्छे से सेकेंगे। इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे और मसाला को अच्छे से सेकेंगे जब तक कि ऑयल रिलीज़ ना कर दिए। दही डाल देंगे। अगर आपका दही सब्जी में फटता है तो आप गैस बंद कर दीजिएगा और थोड़ा ठंडा होने दीजिएगा मसाले को, फिर उसके बाद दही ऐड करिएगा, जिससे दही नहीं फटेगा मसाले में। और अगर आपका नहीं फटता है दही तो आप डायरेक्ट ऐसे ही ऐड कर सकते हैं। अब इसमें भिंडी डाल देंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
भिंडी में पानी ऐड नहीं करेंगे। अगर आपको थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए है सब्जी में तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे। इसको अच्छे से ढक लीजिएगा। मुझे भिंडी डालने के बाद मैंने 5 से 10 मिनट और सब्जी को पकने दिया था। एंजॉय करिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share and subscribe. Thank you for watching my video. Bye.